नमस्कार दोस्तों, शीतला अष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। रामगढ़ की सीरीज में आज आपके सामने है शीतला माता का मंदिर रामगढ़ शेखावाटी। पिछले वीडियो में जब हमने रामगढ़ में प्रवेश किया था, उसके बाद हम आज आपको दिखा रहे हैं शीतला माता का मंदिर रामगढ़ शेखावाटी। दोस्तों, मेन रास्ते को पार करने के बाद बाल मंदिर स्कूल के पास से आगे जाते हुए गंगा माता मंदिर के पास से आगे की ओर जाते हुए पुराने गणेश मंदिर के पास से होते हुए रास्ता जो जाता है वो जाता है प्राचीन शीतला माता के मंदिर में। बताया जाता है कि सौ वर्ष से भी अधिक पुराना है ये शीतला माता का मंदिर। ऊपरला मोहल्ला में स्थित शीतला माता का मंदिर टीले की ऊंचाई पर स्थित है। मंदिर में जाने के लिए सीढ़ियों को पार करना पड़ता है। सीढ़ियां पार करने के बाद मंदिर के मुख्य भाग में हम पहुंचते हैं। मुख्य भाग में पहुंचने के बाद छतरीनुमा बन, बना हुआ यह मंदिर है, जिसमें काफ़ी फ्रेस्को पेंटिंग है जो लगभग शीतला माता से ही बिलोंग करती है। दोस्तों, पुरानी कहानियों के अनुसार एक बार धरती पे शीतला माता का आवागमन होता है। शीतला माता के आने के बाद उन पे किसी के द्वारा गर्म पानी गिराया जाता है। गर्म पानी गिराने के बाद शीतला माता ढूंढते हुए एक कुम्हारी के घर पहुंचती है। कुम्हारी के द्वारा उसे ठंडे पानी की मालिश की जाती है। उसके बाद कुम्हारी के द्वारा उनके बाल बनाए जाते हैं। बाल बनाने के बाद कुम्हारी को पता लगता है कि ये कोई देवी है, तो कुम्हारी उनके आगे हाथ जोड़ लेती है। शीतला माता के द्वारा कहा जाता है कि आप डरो मत, मैं शीतला माता हूँ। कुम्हारी उनसे निवेदन करती है कि मेरे घर पे ऐसा कुछ नहीं है जिस पे आप विराजे। तब वो कुम्हारी के घर घर पे खड़े हुए गधे पे अपना सिंहासन बनाती है, तो हमें काफ़ी फ्रेस्को में गधा उनका वाहन नज़र आता भी है। उसके बाद कुम्हारी को वो वरदान देती है कि आगे से शीतला माता की पूजा में तुम्हारे घर से ही बर्तन, मिट्टी के बर्तन वगैरह है काम में लिए जाएंगे। दोस्तों, इसके अलावा एक और कहानी प्रचलित है जिसमें शीतला माता की कहानी के अंदर दो बहुओं की कहानियां हैं, जो शीतला की अष्टमी के दिन ठंडा खाना नहीं खाती है, गर्म खाना खाती है और उनके बच्चे का देहांत हो जाता है। बच्चे के देहांत के बाद वो जंगलों में घूमती हुई शीतला माता से उनका मिलन होता है। वहाँ पे शीतला माता की सेवा करने से शीतला माता प्रसन्न होती है और वह उनको बोलती है कि तुमने गर्म भोजन किया, इसीलिए हम आप पे नाराज़ हो गई थी। उसके बाद वो उन पे खुश होकर उनके बच्चे को पुनः जीवित कर देती है। दोस्तों, ये दोनों प्रचलित दंत कथाएं हैं जिनमें शीतला माता का विवरण हमें मिलता है।
राजस्थान में भी काफ़ी प्रसिद्ध शीतला माता के मंदिर हैं, परंतु शेखावाटी क्षेत्र में एकमात्र ऐसा शीतला माता का मंदिर है जिसमें शीतला माता के फ्रेस्को बने हुए हैं। मंदिर के एक साइड में बनी हुई जांटी है जिस पे काफ़ी संख्या में ध्वज फहराए हुए हैं। मंदिर का ऊपरी हिस्सा छतरियों के जैसा है जिसपे छोटी-छोटी गुम्बज बनी हुई है जिन पे ध्वजाएं लहरा रही हैं। मंदिर काफ़ी ऊंचाई पे स्थित है। यहाँ पे देखने पे हमें पूरे रामगढ़ एरिया की छतरियाँ, हवेलियाँ नज़र आती है। दोस्तों, आपको मंदिर के बारे में जानकारी कैसी लगी? वीडियो को शेयर करें, लाइक करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।